दोस्तों, देश की माननीय अदालत सुप्रीम कोर्ट में आए दिन तरह तरह की याचिकाएँ दाखिल होती हैं। अलग अलग तरीके की याचिकाएँ दाखिल होती हैं। कुछ याचिकाएँ ऐसी होती हैं जिनको सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ भी गंभीर मानते हैं और खुद को याचिका पर सुनवाई करने से रोक नहीं पाते। वहीं कुछ याचिकाओं का कोई तुक नहीं होता और उस पर नाराजगी भी व्यक्त की जाती है, बेंच द्वारा भी नाराजगी जाहिर की जाती है, साथ ही सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ भी नाराज हो जाते हैं। जबकि कुछ याचिकाओं को लिस्ट करवाने के दौरान ही सीजेआई साहब की अहम और गंभीर टिप्पणी आ जाती है। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है दोस्तों, ये समझ लीजिए, जहाँ सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ काफी नाराज नजर आए हैं और नाराजगी के चलते उन्होंने वकील को चेतावनी तक दे डाली है। ये तक कह दिया कि मेरे साथ इस तरह की चालाकी करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगी कि वकील की तरफ से ही कुछ ऐसा किया गया था दोस्तों, जिसकी वजह से सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ गुस्सा हो गए और वकील को माफी मांगनी पड़ी। अब पूरा मामला क्या है इस खबर में आपको बताएँगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में एक वकील ने ऐसी बात कह डाली जिस पर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की भयंकर नाराजगी एक बार फिर से देखने को मिली है। एक बार फिर ये इसलिए बोल रही हूं क्योंकि इससे पहले भी सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ नाराजगी जाहिर करते हुए वकील को फटकार लगा चुके हैं। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ, मगर पिछली बार की तुलना में इस बार सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की फटकार कुछ ज्यादा सख्त थी, ये कहा जा सकता है। दरअसल ये पूरा मामला एक केस को लिस्ट करने से जुड़ा हुआ है दोस्तों। वकील साहब चाहते थे कि उनका जो मामला है वो जल्दी लिस्ट हो जाए, जबकि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ पहले ही ये बता चुके थे कि आपका मामला 17 अप्रैल को लिस्ट कर दिया गया है, तो 17 अप्रैल को आपके मामले की सुनवाई कर दी जाएगी। लेकिन सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के ये बताने के बावजूद भी वकील ने कहा कि अगर मुझे इजाजत मिले तो मैं इसे दूसरी बेंच के सामने मेंशन कर सकता हूं। अब दूसरी बेंच के सामने मेंशन करने का मतलब क्या हुआ? मेंशन करने का मतलब ये हुआ दोस्तों कि वकील साहब को अपने केस के लिए जल्दी सुनवाई करनी थी, तो हो सकता था कि अगर दूसरी बेंच के सामने केस को मेंशन करते तो दूसरी तारीख मिल जाती, जो उनके मुताबिक शायद थोड़ी जल्दी हो जाती। तो जल्दी करने के चक्कर में ये कह रहे थे कि मैं दूसरी बेंच के सामने इसको मेंशन करना चाहता हूं। लेकिन जब वकील ने ऐसा कहा तो सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ भयंकर नाराज हो गए। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने वकील से दो टूक कहा कि मेरे साथ इस तरह की चालाकी करने की जरूरत नहीं है, पहले आपने यहां पर मेंशन किया और अब आप जल्दी सुनवाई के लिए दूसरी जगह मेंशन करना चाहते हैं, ये कतई ठीक नहीं है। और ये नाराजगी भरे लहजे में, गुस्से के अंदाज में सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा है दोस्तों। हालांकि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ का गुस्सा देखकर वकील साहब ने माफी मांगने में देर नहीं की, तुरंत उन्होंने माफी मांगी और माफी मांगते हुए उन्होंने कहा कि माय लॉर्ड मुझे माफ कर दीजिए। इस पर सीजेआई साहब ने कहा कि ठीक है, लेकिन आगे से ये ध्यान रहे कि मेरे प्रशासनिक काम में दखल देने की कोशिश मत कीजिएगा, इस बात को आप ध्यान रखिएगा आगे। अब जैसा मैंने शुरुआत में ही कहा दोस्तों कि ये पहली बार नहीं है जब इस तरह से किसी वकील पर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ इतने नाराज हुए हैं। इससे पहले भी एक ऐसा ही मामला सामने आया था जहां सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की टिप्पणी इतनी सख्त थी कि वो अखबारों की सुर्खियों से लेकर तमाम चैनलों की सुर्खियां तक बन गई थी। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट और सीनियर अधिवक्ता को सीजेआई साहब फटकार लगा चुके हैं। उनको फटकार लगाते हुए सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने क्या कहा था वो सुनिए। उन्होंने कहा था कि ये मेरी कोर्ट है और ये मैं तय करूंगा कि कब और किस तरीके से काम होगा, किसी और को मुझे डिक्टेट करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, यानी मुझे मत सिखाइए, मेरे प्रशासनिक काम आपसे बेहतर तो जानता ही होऊंगा। ये बात, ये संदेश बार-बार देने की कोशिश सीजेआई साहब की तरफ से की गई है। तो जाहिर है देखिए कि वकीलों को अपनी इन गलतियों की वजह से सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ का गुस्सा और नाराजगी समय-समय पर देखने को मिल रहा है दोस्तों, देख, देखना पड़ता है और माफी भी मांगनी पड़ रही है। यहाँ दो शब्दों की चर्चा हुई है देखिए, क्योंकि हम यहाँ पर मेंशनिंग और लिस्टिंग की बात कर रहे हैं तो पहली मेंशनिंग है, दूसरी लिस्टिंग है दोस्तों। इन दोनों का मतलब क्या है? काफी लोग अगर कानून की भाषा ना समझ पा रहे हो या कानून को थोड़ा कम पढ़ते हो, उनको जानकारी ना हो कानून से जुड़े इन तमाम शब्दों की, तो ये जो दो शब्द है दोस्तों, ये कानून के पेशे में, खासकर वकालत के पेशे में बहुत अहम माने जाते हैं। एक लिस्टिंग, दूसरा मेंशनिंग। इन दोनों का मतलब क्या होता है ये आपको जाते जाते बता कर जाते हैं हम। कानून की भाषा में इन दोनों ही शब्दों का क्या मतलब है? दरअसल लिस्टिंग का मतलब होता है सुनवाई की डेट तय करना। यानी फर्ज कीजिए आपने याचिका एक दायर की है और याचिका दायर होने के बाद आपको कोई तारीख चाहिए जिस दिन सुनवाई हो सके, तो लिस्टिंग सेक्शन के पास ये जो याचिका है ये जाएगी और जो सुनवाई की तारीख होगी वो सुनिश्चित जो है लिस्टिंग सेक्शन करेगा। लिस्टिंग सेक्शन ये तय कर देगा कि आपकी जो सुनवाई की तारीख है वो क्या होने वाली है। तो इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो लिस्टिंग का मतलब वो होता है सुनवाई के लिए डेट तय करना। वहीं अगर बात की जाए मेंशनिंग की, मेंशनिंग क्या होता है? जल्दी सुनवाई के लिए अर्जी देने को मेंशनिंग कहा जाता है दोस्तों। फर्ज कीजिए अगर कोई मामला सुप्रीम कोर्ट में लिस्टेड है लेकिन जरूरी भी बहुत है, यानी लिस्टेड है, उसके लिए सुनवाई की तारीख जो है वो सुनिश्चित कर दी गई है, लेकिन उस तारीख से पहले आपको वो केस सुनवाई के लिए चाहिए क्योंकि आपके मुताबिक वो केस जो है वो बहुत लिस्टेड है, माफ कीजिएगा बहुत ज्यादा जरूरी है, तो इसे मेंशन करवाया जा सकता है। याचिकाकर्ता जल्दी से जल्दी सुनवाई के लिए अर्जी दे सकते हैं। अर्जी सबसे पहले किसको दी जाती है? मेंशनिंग की अर्जी सुप्रीम कोर्ट में सबसे पहले रजिस्ट्रार को दी जाती है और जब रजिस्ट्रार भी आपकी बात मानने से इनकार कर दे या बात ना माने, मना कर दे, माफ कीजिए, तो मना करने के बाद आप उस अर्जी को माननीय सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के सामने पेश कर सकते हैं। तो ये वो प्रोसीजर है जिसके तहत किसी भी मामले को लिस्ट या मेंशन करवाया जाता है। तारीख सुनिश्चित की जाती है, अगर उस तारीख पर आपको सुनवाई नहीं करवानी है, आपको उससे पहले सुनवाई करवानी है, तो अर्जी देते हुए आप उसको मेंशन करवा सकते हैं, या तो रजिस्ट्रार के पास या तो सीजेआई साहब के पास। और अगर वो मेंशन वहां पर कर दें, उस पूरे केस को अगर मेंशन कर दिया जाए कि इस तारीख को सुनवाई होगी, तो फिर मामले को बार-बार बहस करना या जल्दी सुनवाई के लिए तरह-तरह के हथकंडे अपनाना ये सही नहीं है। इसीलिए सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की नाराजगी जो है दोस्तों यहाँ पर देखने को मिली है। इससे पहले सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ये कह चुके हैं साफ तौर पर कि किस तरीके से उनके साथ उनके जितने भी केसेस की वो सुनवाई कर रहे हैं उसमें चालाकी बरतने की जरूरत नहीं है। तो हर मामले में उनको वैसे तो अमूमन काफी कूल देखा गया है, लेकिन कुछ मामलों में मांग ही ऐसी की जाती है दोस्तों कि फिर वकील को उनकी नाराजगी देखनी पड़ जाती है, और वही यहाँ पर भी हुआ है। अब इस पूरे केस को आप किस तरीके से देखते हैं ये आप हमें बताइएगा। क्या राय है आपकी इस पूरी खबर पर, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।